हे हेडोडनु एल्कम बैक तो इस देखने वाले हैं gate and post गेट and post हम फॉरम में यूज करते हैं किस तरह U उज करेंगे तो इसके बारे में जानते हैं पहले देखे यहाँ पर हम जब फॉरम बनाते हैं तो आंपने देखर होगा कही Cay तो यहां पर लिखा होता है यहां पर ऑर यहां पर और यह यह दोन को हभ योज करना चाहिे इसके बारे में जानते जब अध्यम कोई फॉर्म बनाते or request that do not affect the state of the system gate क्या करता है only request भेशता है किसी भी server को या किसी भी state को जो भी request भेशता है यह उपफेक नहीं करता है state of the system को second है any request that could be user to change the state of the system should use post जैके अगर आपको system के साथ यानिके कोई changes करना है state system के साथ तो आप यूज कर सकते पोस्ट अप यह दो किस तरह यूज करेंगे gate और पोस्ट में तर यह आगे जानेंगे देखिए gate का यूज gate would also unsuitable for password form gate क्या करता है जैसे कि आपको कुछ सर्च करना है किसी site पर जब आप search करते हो या आप किसी form के अंदर कुछ data भरते हो ओके data भरते हो जैसे नाम डाला email डाला देन password confirm password इस तरह के form अपने आपको भरना है जैसे कि क्रिदेंशिल होती है आपकी password मतलब credential होती है okay secure होता है मगर gate जब आप gate meter का यूज करते हो तो यह security जो है जो आपने data history and server logs मैंने आपड़े का हाया है कि आपके जो भी url से उसमें आपका password show होने जाएगा दिन जो भी Browser history होती है दिन server logs होता है वहां पर भी password आपके history में शो करने लगेगा तो gate तो password form के लिए unsuitable है तो आपको gate का use नहीं करना है वहाँ पर all in plain text नेदर इन विक भी suitable quantity data है जो अपने भरा है पास्वर्ड हो या किसी आपका कुछ यूजर नेम हो कुछ भी ओके जो भी quantity data है आपका suitable जो भी है नेदर वूड भी suitable for large quantity of data और और for binary data such as the image a web application that uses get request for the admin form is a security risk अब जैसे कि यहां पर ना और एक बात है binary data किसे कहा जाता है images को अब images को आपको show कराना है देखें मेरी images मुझे website में show कराना है कोई भी images को show हैने कि search करेगा search करने के बाद क्या होगा images show होने लगे जो data है gate data वो gate data तो accept कर लेगा मगर जो भी images का path है जो भी नाम है उनके कुछ भी चीज़े है वो सारे urls pattern में दिखने लेगे ओके तो security risk है it can be easy for attacker to mimic a form request to again access to sensitive part of the system तो easily जो भी urls में show करेगा attacker तो easily आपके पास attack कर लेगा किसी भी sensitive part के लिए ओके तो अक्सेस कर लेगा तो attacker easily इस gate method से access कर सकते हैं आपका data तो gate request कहां पर use करना है कहां पर नहीं करना है तो यह सारी चीज़ा हम जानेंगे इस यूडियो में और पोस्ट के बारे में जानते हैं पोस्ट कपल विद और प्रोटेक्शन लैग जांगो CSREP protection object offers more control or access यह CSREP क्या है जांगो प्रोवाइड करता है CSREP cross-site request forgery protection यह जांगो की और सी प्रोवाइड किया जाता है और यह इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे आगे आने वाले वीडियो में सिर्फ आपको यह दिहान रखना है कि जांगो आपको प्रोटेक्शन के लिए CSREP protection प्रोवाइड करता है post method आप यूज करते हो तो ओके दिन आगे जानते हैं get by contract bundle the submitted data into the stream and uses this compose urls the urls contain the address where the data must be sent as well as the data key and value get get method जो है ओ डिक्शनरी फॉर्मेट में वैल्यू प्रोवाइड करता है डिक्शनरी में क्या होता है की और वैल्यू तो यह सबको पता होना चाहिए कि की वैल्यू क्या है इस तरह यह डेटा प्रोवाइड करता है get method में आगे जानते हैं Django login form is a return using the post method in which the browser bundle of the form data included it for transmission send it to the server and then receive back its response जो भी post method है क्या करता है Django login form return करता है using post method यह जो ब्राउजर bundle में जो भी data है तो include करता है transfer method से then set करता है जो भी sends करता है server then and then receive back to the response जो भी send क्या हुआ डेटा है यह response की तौरा वो receive करता है back okay आगे जानते है gate is a suitable for think like a web search form because the URL that represents gate request can easily be bookmarked said or resubmitted gate method कहां पर use करना चाहिए जैसे कोई search कर रहा है किसी website को ओके आपको represent करना है मतलब आपको उस site को bookmark करना है ओके आपको user को देना है कि हमारी site को bookmark करें तो तब आपको gate method का यूज करना चाहिए क्योंकि यह easily जो भी browser है जो भी user use कर रहा है उस browser में वो bookmark कर सके easily ओके अब वह वहां पर form अलग-अलग तरीके होते हैं जैसे आपको एक program में multiple आप form बना सकते हैं अलग-अलग form बना सकते हैं तो कहां पर आपको bookmark कराना है user को कहां पर नहीं कराना है यह आपको आप पर depend होता है Azure developer ओके तो यह सारे चीज़े हैं जैसे search कर रहा है then url represent करना है जैसे कि मुझे यहां पर किसी song को search करना है ओके तो songs हो है publicly होते जो भी publicly data होता है उन data को आपको get method से यूज़ करना चाहिए क्योंकि publicly आप तो रख रहे सारा data जैसे मुझे song search करना है ओके तो song सभी songs publicly होते हैं तो urls में दिखिए या bookmark कर ले या history में जाए इससे कोई मतलब ने बनता है तो आप get method easily use कर सकते उसमें तो आपको द्यान रखना है get method कहाँ पर यूज़ करना है post method कहाँ पर यूज़ करना है post method वहाँ पर यूज़ करना है जहाँ पर credential है आपको जैसे आपकी password या sensitive data है या आपका security data रखना है तब आपको post method यूज़ करना है gate method कहाँ पर यूज करना है gate method वहाँ पर यूज करना है जहाँ पर आपको search easily search हो सके easily जैसे song search करते हम url में कुछ चीजे दिखाने हैं तो यहाँ पर आप gate method easily use कर सकते हैं तो यही थी theoretically जो gate और post method हमें शिखना था तो इन दोनों को हम practical exam से भी दिखेंगे कि किस तरह यह use होते हैं किस तरह हम use करेंगे ओके तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना है थैंक्यो पर वाचिंग दिश वीडियो